हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे एनएमडीसी की। एनएमडीसी किस लेवल के ऊपर नज़र रखनी चाहिए, एक अच्छा मोमेंटम उसके ऊपर ये दे सकता है और किस लेवल के ऊपर हम इसके अंदर स्विंग ट्रेड भी कर सकते हैं, क्योंकि एक रेंज के अंदर ये बना हुआ है। नीचे के लेवल पे ले सकते हैं और ऊपर के लेवल पे बेच भी सकते हैं, छोटा सा प्रॉफिट इसके अंदर कमा सकते हैं। बट अगर एक लेवल को अगर ब्रेकआउट करता है तो अच्छे मोमेंटम ये दिखाता हुआ नजर आ सकता है। पहले बात करते हैं टेक्निकल्स के ऊपर। तो यहाँ पर टेक्निकल देखेंगे, जो 200 डे डीएमए है उससे ये स्टॉक जो है नीचे काम करता हुआ भी नजर आ रहा है। इसका स्टॉक का प्राइस है 151, जबकि 200 डीएमए 153.73 के आसपास की है। सेकंड है 50 डे डीएमए, इससे स्टॉक ऊपर काम कर रहा है, 146.20 की 50 डे डीएमए है। यानी शॉर्ट टर्म का जो नजरिया है वो अभी भी पॉजिटिव इसके अंदर बना हुआ है, बट लॉन्ग टर्म के लिए इसे 153.73 यानी 154 को क्रॉस करना जरूरी है। अगर बात करें आरएसआई की तो 52.75 के आसपास की है, जो कि एक स्ट्रेंथ शो कर रही है कि आने वाले टाइम में इसके अंदर स्ट्रेंथ आ सकती है। एमएसीडी देखेंगे यहाँ पर थोड़ा सा क्लोज आते हुए नजर आ रहा है, बट ये जैसे ही स्टॉक का प्राइस मूव करेगा तो यहाँ पर अगेन ओपन होता हुआ नजर आएगा, जैसे पहले ओपन हुआ था। तो बात करते हैं सुपर ट्रेंड की भी, एक बार हम बात कर लेते हैं कि सुपर ट्रेंड यहाँ पर किस टाइप से काम कर रहा है। तो सुपर ट्रेंड देखेंगे तो सुपर ट्रेंड यहाँ पर एक पॉजिटिव सिग्नल देता हुआ नजर आ रहा है कि अब इसके अंदर पॉजिटिव सिग्नल हो सकता है और एक स्ट्रेंथ इसके अंदर आती हुई नजर आ सकती है। अब बात करते हैं ट्रेंड लाइंस के ऊपर। ट्रेंड लाइंस के ऊपर आप देखेंगे कि ये स्टॉक जो है काफ़ी टाइम से इसी रेंज के अंदर काम करता हुआ नजर आ रहा है। एक ऊपर के लेवल से देखिए यहाँ पर जो है जो है सपोर्ट लेता हुआ नजर आया। अगर इसे थोड़ा सा छोटे चार्ट के ऊपर मैं आपको दिखाऊं, जो वीकली चार्ट है उसके ऊपर लगाते हैं तो आपको इस टाइप से जो है चार्ट पूरा का पूरा नजर आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर चार्ट जो है इस टाइप से नजर आ रहा है। यहाँ पर भी इसने जो है सपोर्ट ली पहले, आप देख सकते हैं यहाँ पर सपोर्ट ली, उसके बाद यहाँ पर सपोर्ट ली, अगेन यहाँ पर सपोर्ट ली। तो ऊपर जो है रेजिस्टेंस यहाँ पर फेस करता हुआ ये नजर आया और यहाँ पर फेस करता हुआ नजर आया। तो अब जो है एक रेंज को अगर ये ब्रेकआउट देता है तो एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर बनता हुआ नजर आ सकता है, बट नीचे के लेवल पर ये सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। अब बात करते हैं कि किन लेवल्स के ऊपर ये सपोर्ट ले रहा है। तो आप देखेंगे कि ऊपर के जो लेवल्स हैं इन लेवल्स को ये काफ़ी बार जो है ब्रेक नहीं कर पा रहा है। अगर इन ट्रेंड लाइन्स को हम हटा दें तो आप देखेंगे वीकली चार्ट के ऊपर जो है 160 का लेवल जो है ये काफ़ी बार जो है इन लेवल तक गया है, बट इसको क्रॉस नहीं कर पा रहा। आप देख सकते हैं यहाँ पर 160 के लेवल को ये क्रॉस नहीं कर पा रहा है। यहाँ पर भी ये है क्लोजिंग बेस पे 161 तक जरूर गया, वन, वन फिफ्टी एट के आसपास ये बंद होता हुआ नजर आया। लास्ट वीक में भी देखेंगे तो वन फिफ्टी नाइन तक ये गया है, तो क्लोज भी 151 के आसपास ही होता हुआ नजर आया। तो 159 का लेवल जैसे ही ये निकालता है यहाँ पर तो एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर आता हुआ नजर आ सकता है, क्योंकि अब ये शेयर जो है एक काफ़ी टाइम से इस रेंज के अंदर फंसा हुआ है। तो जैसे ही इस रेंज को निकालेगा, वीकली चार्ट देख सकते हैं काफ़ी वीकली कैंडल्स इसके बीच में बन चुकी हैं। और सेकंड जो है नीचे के अगर हम बात करें तो 146 का नीचे के लेवल बनते हैं। अगर इसको ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है 141 तक आ सकता है, बट 146 को ब्रेक करना अभी इतना आसान नहीं है। तो आप 146, 147 के आसपास शेयर आता है तो इसे अकमुलेट कर सकते हैं। 146, का स्टॉप लॉस लगाइए। अगर 146 को ब्रेक करता है तब आप इसमें से निकलना होगा। अगर 146 से ये अगेन मूव करता है ऊपर के साइड में तो 158 तक ये लेवल आपको दिखा सकता है और वहाँ से आप निकल जाइए, प्रॉफिट बुक कीजिए। अगर 158 के ऊपर जो क्लोजिंग देता है, 159 के ऊपर बेसिकली क्लोजिंग देता है, तो एक अच्छा मोमेंटम यहाँ पर बनता हुआ नजर आ सकता है। तो नीचे के लेवल 146 के हैं, ऊपर के लेवल 159 को इसे क्लोज देना होगा। तो एक अच्छा स्ट्रेंथ इसके अंदर आता हुआ नजर आ सकता है, एक अच्छा कॉम्बिनेशन इसके अंदर चल रहा है, आप देख सकते हैं काफ़ी टाइम से। तो आप इन लेवल्स के ऊपर नजर रखिए, शॉर्ट टर्म में एक अच्छा मोमेंटम इसके अंदर बनता हुआ नजर आ सकता है। Thank you, धन्यवाद।